हेलो दोस्तों, ये है Honda Activa 125 BS6। तो आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं इसके प्राइस, फीचर्स और माइलेज के बारे में। activa 125 में तीन वेरिएंट आते हैं, चार कलर ऑप्शन के साथ। ये activa 125 का टॉप मॉडल है, रिवेल रेड मेटेलिक कलर के साथ। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो इसके वाइजर के ऊपर की साइड में आपको एक ब्लैक कलर का विंड शील्ड ग्लास मिल जाता है, जो कि ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में दिया गया है। और यहाँ से आप इसके और हेडलाइट को देख सकते हो, जो कि फुली एलईडी सेटअप में देखने को मिल जाती है, जो कि नाइट के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल इसमें आपको रोशनी मिल जाती है। और इसके एप्रन के ऊपर आपको honda का ब्रांडिंग मिल जाती है, यहाँ पर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन, और इसके बॉटम के नीचे की साइड में आपको जो है क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है। और इसकी जो इंडिकेटर है वो आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको क्रोम की फिनिश और नीचे की साइड में आपको एलईडी डीआरएल मिल जाती हैं, जो कि काफ़ी यूनिक डिज़ाइन की दी गई हैं। और यहाँ से भी आप इसकी डिज़ाइन को देख सकते हो, जो कि काफ़ी यूनिक सी डिज़ाइन इस स्कूटर में आपको मिल जाती है। और इसका जो फ्रंट वाला मडगार्ड है वो आपको ग्लॉसी फिनिश में मिलता है और यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है। और इसके फ्रंट में आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है 190 mm डायमीटर की disc brake के साथ में। और यहाँ पर आपको 90 बाई 90 सेक्शन के टायर साइज मिल जाते हैं। इसमें 12 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील दिए गए हैं और यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके फ्रंट में। इसके मीटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पर आपको एनालॉग टाइप और डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है और यहाँ से आप स्पीड देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है auto mode indication light, engine malfunction indication light और यहाँ पर आपको जो है मैन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट और यहाँ पर जो है इको मोड इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। और इसके साइड में आपको टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती हैं। इसके नीचे की साइड में आपको एक ट्रिप मीटर मिल जाता है, जो कि डिजिटल के रूप में दिया गया है, जिसमें आप जो है फ्यूल की रीडिंग देख सकते हैं और यहाँ पर आपको क्लॉक भी मिल जाती है और यहाँ पर आपको एवरेज भी यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि इस स्कूटर में आपको कितना माइलेज मिल रहा है। और यहाँ पर आप जो है रेंज भी इसकी चेक कर सकते हैं और यहाँ पर आपको किलोमीटर की रीडिंग भी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जो है honda की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको जो है साइड मिरर मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी यूनिक डिज़ाइन के हैं। इसके स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर आपको low beam high beam switch, इसी में आपको पासिंग का स्विच मिलता है और नीचे की साइड में हॉर्न और इंडिकेटर का स्विच मिलता है। और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको ऑटो मोड का स्विच मिलता है और नीचे आपको सेल्फ का स्विच मिलता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक दी गई है और इस स्कूटर में जो है वो ग्राफिक्स और स्टिकर का बहुत ही कम यूज किया गया है और इसमें जो है मोस्टली जो है क्रोम का यूज किया गया है। और जैसा कि यहाँ से आप इसकी डिज़ाइन को देख सकते हो, यहाँ पर आपको 169 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। और इसके कॉर्नर की साइड में यहाँ पर आपको activa 125 का लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि इसके क्रोम की प्लेट के ऊपर लगाया गया है, जो कि इस स्कूटर को काफ़ी प्रीमियम लुक दे रहा है। और यहाँ पर आपको एग्जॉस्ट मिल जाता है, जो कि मैट ब्लैक फिनिश में दिया गया है और यहाँ से आप इसकी सीट को देख सकते हो। इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी अच्छी खासी दी गई है और सीट की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको मिल जाती है। और इसके पीछे की साइड में आपको एक सिल्वर फिनिश का ग्रैब हैंडल मिल जाता है और यहाँ पर आपको honda की ब्रांडिंग भी मिल जाती है सीट के नीचे की साइड में। और यहाँ पर आपको एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग का ऑप्शन मिलता है 5.3 लीटर की कैपेसिटी के साथ में। और इसकी जो टेल लैम्प है वो भी काफ़ी यूनिक डिज़ाइन की दी गई है जो कि बल्ब में है और इसकी जो इंडिकेटर है वो भी आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं। और चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ भी आपको जो है activa 125 की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है इसकी क्रोम की प्लेट के ऊपर। नीचे की साइड में आपको H E T B S six का लोगो देखने को मिल जाता है स्टिकर के रूप में। यहाँ पर आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ पर आपको लेडीज पिलियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट यहाँ भी आपको देखने को मिल जाता है। इसके रियर में आपको 90 बाई 100 सेक्शन का टायर साइज मिल जाता है 10 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील के साथ में और 130 mm की ड्रम ब्रेक दी गई है। और इसके पीछे की साइड में आपको three step adjustable spring loaded hydraulic type के सस्पेंशन मिलते हैं। अब बात करें इसके इंजन और पावर की, तो यहाँ पर 124 सीसी का air cooled four stroke B S six engine मिलता है। इसकी मैक्सिमम पावर है 8.29 पी एस की, 6500 आरपीएम पर इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.3 एनएम का 5000 आरपीएम पर। अब बात करें इसके एडिशनल फीचर्स की, तो इस स्कूटर में आपको मिल जाते हैं real time fuel efficiency and range, eco speed indicator, ACG starter, ensure a silent start, front glove box, five in lock with dual function switch, idling stop switch. इसकी top speed है 94 किलोमीटर पर आवर की और इसका कर्व वेट है 111 केजी। और यहाँ पर आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके लेग स्पेस एरिया को देख सकते हो जो कि काफ़ी बड़ा दिया गया है। और यहाँ पर आपको एक कैरी हुक मिल जाता है सामान लटकाने के लिए। और यहाँ पर आपको जो है एक ग्लोव बॉक्स भी मिल जाता है। इस बॉक्स में आप जो है अपने मोबाइल को और पर्स को और डॉक्यूमेंट को आसानी से रख सकते हैं, जो कि एक नया फीचर्स है इस स्कूटर में। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की, तो यहाँ पर आपको 18 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है जो कि काफ़ी बड़ा है। यहाँ पर आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट और एलईडी लाइट का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। और इसकी जो फ्यूल फिलिंग है वो आपको एक्सटर्नल मिल जाती है। और यहाँ से आप इसकी सीट को देख सकते हो जो कि काफ़ी चौड़ी दी गई है। तो अब बात करें इसके माइलेज की, तो इस स्कूटर में आपको जो है 50 से 55 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की, तो ये Honda Activa 125 BS6 का डिस्क वेरिएंट है और इसकी जो ऑन रोड कीमत है वो है सत्तानवे हज़ार छः सौ पैंसठ रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है दुगार honda Bangur Jessore road Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन न लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।